नमस्कार दोस्तों मैं हो सुशिल स्वागत करता हूँ आपका मेरे YouTube चैनल Heroic Knowledge में स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ आपने थंबनेल तो देख लिया होगा और थंबनेल देखने के बाद आप जरूर ये बात जानना चाहेंगे कि बाइक लेते टाइम कौन-कौन से डाकुमेंट की जरूरत होती है और आपको कौन-कौन से डाकुमेंट लेना चाहिए आप मेंसे बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो पहली बाइक खिर रहे होंगे को यह बताता हूं कि आपको कौन से डॉकुमेंट लेने चाहिए और वह कौन सा डॉकुमेंट है जो आपको नहीं बता जाता वह मैं सबसे वीडियो के लास्ट में बताऊँगा तो आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा इस्टार्ट करते हैं नमबर एक पाइंट से नमबर वो receipt आपको लेना चाहिए दूसरी नंबर पर आता है text invoice आपको text invoice जरूर लेना चाहिए तिसरे नंबर पर आता है pollution आज का जो pollution होता है वो company के तरब से temporary basic pollution आता है और जो आपको दिया जाता है उसको हम 22 बाइस नंबर करते हैं 22 नंबर होता क्या है रोड वर्थ लाइन सार्टिफिकेट होता है जो आपको आर्ची जब तक नहीं आती है आपकी तब तक वो टंपररी बेस पे पॉलुशन काम करता है तो आपको कंपूज होने की जिरूरत नहीं है कि आपका पॉलुशन एक साल का है या दो साल का है या फिर 6 मेने का होता है जो सोरूम होता है वो आपको बताएंगे कि यह पॉलुशन आपका 6 मेने चलेगा या एक साल चलेगा बट ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि पॉलुशन पे कोई भी डेट मेंसर नहीं होता है यह आप जरूर देख सकते हैं तीसरा नंबर होता है road tax slip road tax slip क्या होता है actually temporary RC होती है जब तक RC नहीं आती है उसके base पर ये काम करता है जो RTO का text होता है उसकी एक slip होती है यानि जब RTO का पैसा जमा हो जाता है तो आपका गाड़ी नंबर आता है यानि बेकिन नंबर आपका जरूर लेना चाहिए और bike insurance आपको hand to hand लेना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि आप bike लेकर जाये और जल्दी कोड़ी हो सकता है तो आपको जो bike insurance जरूर लेना चाहिए और इंस्वरेंस, टंप्रेरी आर्सी, आपका पॉलिशन जो टंप्रेरी बेसिक होता है और सुरूम वाले आपको देते हैं चौथा जो most important है वो है आपका driving license तो आपके पास चार पेपर रखने बहुत जरूरी होते हैं इंस्वरेंस, पॉलिशन, आर्सी और driving license अगर आपके पास ये चारो पेपर हैं तो आपको बाइक चलाते वक्त कोई भी दिक्कत नहीं होती है और आप आराम से drive कर सकते हैं, कोई भी police वाले या road traffic वाले आपको नहीं पकर सकते हैं आप मैं बात करता हूँ वह कौण सा document है, जो आपको नहीं दिया जाता या फिर आपको नहीं बता जाता है तो आपने insurance तो ले लिया बट आपने क्या देखा कि insurance में कौन-कौन से कबर आपको दिया रहे हैं आपने कभी ध्यान नहीं दिया होगा और नहीं आपको बता जाता है एक्चुली में अगर आप बहुत ज्यादा जान करें तो आपको यह जरूर बता जाता होगा कि इंसुरेंस में एक कबर निये दे आता है, actually वो क्या निये दे आता है, आपने RTI कबर का नाम सुनाई होगा, अगर आप बाइक एक लाग की परचेज करते हैं, तो RTI कबर वनली दो तीन सो का होता है, और अगर आपकी बेकिल चोरी हो जाती है, और आपको एक लाग की बाइक है, तो आपको ए आपका इन्वाइस एमाउंट है, याणि जो आपके इन्वाइस पर कबर है, इंस्यौनेस में वो सारा कबर आपको दिया आता है, याणि आपको इन्वाइस की टोटल बैलू दे दी जाती है, तो हल्य नहीं ये बहुत बढ़ी है बात, जो आपको सोरूमाले कभी बातों आ आपको यह बताएंगे नहीं तो आप जब भी बाइक ले आटियाई कबर ऐसा होता है कि बहुत सारे रेट लिस्ट में आटियाई कबर मेंसल नहीं करते हैं तो जब आप लेने जाएं अगर वह आपको आटियाई कबर नहीं दे रहें तो आप 200-300 और लगा दीजिए यानि 200-300 तो उनको इस्ट्रा पेमिंट दीजिए और उनसे बोलिए कि मुझे भाई आटियाई कबर चाहिए आटियाई कबर यह चीज़ होता है कि आपकी अगर बाइक चोरी हो जाती है तो आपका सारा पैसा मिल जाता है आपको तो उम्मेद करता हूं यह वीडियो आपके लिए 4-5 घंटे का वक्त लग जाता है और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि ऐसे धेर सारी रिगलर वीडियो आपको देखने को मिलती रहती है तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए थाइंक्यू ध